ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको सोमवार का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। सोमवार के दिन 11 गेहूं के दाने और पांच काली मिर्च का महा उपाय आपको करना है। इस सोमवार को बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। इस सोमवार को कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति में रुकावटें आ रही हैं, किसी भी प्रकार की कोई व्याधा है, शरीर में कोई रोग है या कर्ज बढ़ता जा रहा है, नौकरी नहीं है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, तो आपको सोमवार के दिन भगवान शिव जी के सामने यह उपाय करना है। इस उपाय के करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। क्या करना है? पांच काली मिर्च लेनी है, एक बेलपत्र लेना है और ग्यारह गेहूं के दाने लेने हैं। एक लोटे में जल भर करके रखना है और तीन दीपक बना करके तैयार करने हैं। पहला दीपक पीपल वृक्ष के नीचे जलाना है और एक धागा लेकर के सात बार आपको पीपल के वृक्ष से वह धागा लपेट देना है। और धागा लपेटते समय आपको अपनी इच्छा बोलनी है, जो भी आपके मन में इच्छा है वह इच्छा आपकी अवश्य पूरी होगी। दूसरा उपाय, सबसे पहले आप भगवान शिव जी को नमस्कार करें और भगवान शिव का अभिषेक करना है। अभिषेक करते समय आप अपनी इच्छा बोलेंगे, अपना नाम और गोत्र उच्चारण करेंगे, अपने स्थान का नाम उच्चारण करेंगे और भगवान से प्रार्थना करेंगे, प्रभु मेरी यह मनोकामना पूरी नहीं हो पा रही, इच्छा पूरी नहीं हो पा रही, रुकावटें आ रही हैं, आप मेरी इच्छा पूरी करें। उसके बाद में बेलपत्र पर ग्यारह गेहूं के दाने और पांच काली मिर्च भगवान शिव को अर्पण कर देनी है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए, ओम नमः शिवाय, शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का आदि मंत्रों का जाप करते हुए भगवान को वह चीज अर्पण कर देनी है। उसके बाद भगवान के सामने दीपक जला देना है। दीपक जलाने के बाद में वही बैठ करके शिव चालीसा का पाठ करें और 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। उसके बाद में तीसरा उपाय है कि आपको गौ माता का पूजन करना है। जब आप ये पूजा कर ले उसके बाद में गौशाला जाना है, हरी दुर्वा और मीठा ले जा करके गौ माता को खिलाना है। ऐसा करने से, पीपल की पूजा करने से पितृदोष शांत होगा, पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। भगवान शिव की पूजा करने से माता पार्वती और भगवान शिव पुत्र धन प्राप्ति का, सफलता का आशीर्वाद देंगे। जीवन में आ रही सारी समस्याएं, सारे दुख दूर हो जाएंगे। इस दिन मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां हैं इस दिन जो बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो धन तो आएगा ही आएगा, साथ ही आपको सफलता मिलना भी शुरू हो जाएंगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। सोमवार के दिन अगर आप यह पूजा करते हैं तो भगवान शिव बहुत जल्दी आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः।